star plus का हिट tv serial Anupama दर्शकों के दिलों पर राज कर रहा है। इस सीरियल में रोज एक नया ड्रामा देखने को मिलता है, जिस वजह से कहानी से दर्शक बंधे हुए हैं। सीरियल के बीते एपिसोड में देखने को मिला था कि तोशु की वजह से शाह हाउस में खूब सारा ड्रामा होता है, जिसके बाद बा Anupama के घर जाकर उसे बददुआ देती है क्योंकि वह तोशु की मदद करने से साफ इनकार कर देती है। वहीं माया भी Anupama और अनुज पर पूरी नजर बनाए हुए हैं। हालांकि कहानी में एक और बड़ा ट्विस्ट आने वाला है। काव्या की जिंदगी में एक नए शख्स की एंट्री होगी, जिससे वनराज पर क्या असर होगा, आइए आपको बताते हैं। tv serial Anupama के अपकमिंग एपिसोड में देखने को मिलेगा कि शाह हाउस में सभी लोग मकर संक्रांति की तैयारियों की बात करते हैं, लेकिन इसी बीच काव्या कहती है कि उसे काम के लिए बाहर जाना है, जिस वजह वनराज उसे टोकता है। इसी वजह से दोनों के बीच थोड़ी सी तू तू मैं हो जाती है, लेकिन घर के सभी लोग मामले को शांत करवाते हैं और काव्या को जाने के लिए कहते हैं। तभी उसे मोहित घर लेने आता है। इस दौरान दोनों का बॉन्ड देख वनराज को जलन होने लगती है। सीरियल की कहानी में आगे देखने को मिलेगा कि काव्या मोहित को देखकर काफी खुश हो जाती है और घर के बाहर उसे गले लगा लेती है। ये चीज वनराज को खास पसंद नहीं आती, लेकिन वह कुछ बोल भी नहीं पाता। हालांकि काव्या अपने डायरेक्टर को घर में लेकर आती है और उसे सबसे मिलवाती है। इस दौरान मोहित वनराज से माफी मांगता है क्योंकि उसने उससे फोन पर थोड़ा सख्त लहजे में बात की थी। साथ ही वह घर वालों के सामने काव्या की तारीफ भी करता है। शाह हाउस में जहां ये सब चल रहा होता है तो वहीं Anupama के घर पर भी सभी लोग मकर संक्रांति की तैयारी में लग जाते हैं। इस दौरान छोटी अनु एक ड्रेस पसंद करती है जो उसे ऑनलाइन नहीं मिलती। Anupama कहती है कि वह उस ड्रेस को बना देगी लेकिन अभी नहीं। इस बीच अनुज और Anupama की हर हरकत पर माया की नज़र बनी हुई है और इसी वजह से माया छोटी के लिए सेम वही ड्रेस घर भिजवाती है जैसी उसने पसंद की थी। ये चीज़ देखकर अनुज और Anupama थोड़ा परेशान हो जाते हैं और माया से मिलने की सोचते हैं।